Hello students, welcome to Civilstap. कैसे हैं आप सभी? गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I am very much fine. आप बताएं आप कैसे हैं? शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को, ठीक है जी। चलिए, पहले तो मुझे ये बताएं कि आप डेली अपने करंट अफेयर्स को रिवाइज करते भी हैं या नहीं करते? बस कर लिया उसके बाद बंद सब कुछ। रिवीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए खैर शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। आज की क्लास के में सबसे पहली न्यूज जो है दैट इज अबाउट दी कि जो महाकाल लोक कॉरिडोर है, महाकाल लोक कॉरिडोर जो है वहां पर बहुत ज़्यादा जो आप, आपकी ये मॉनसून सीजन जो स्टार्ट हो चुका है उसके कारण जो बहुत ज़्यादा स्टॉर्म्स आ रही हैं उसके कारण वहां पर बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन देखने को मिली है। तो हमें व्हाट, हमें क्या पढ़ना है? हमें पढ़ना है about the Mahakal corridor. Mahakal Lok corridor ये कहाँ पर है? महाकाल लोक कॉरिडोर जैसे कि नाम से पता चल रहा है, महाकाल, महाकालेश्वर जो टेम्पल स्थित है उज्जैन में, उज्जैन में महाकालेश्वर टेम्पल है जो शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। वहां पर आपका महाकाल लोक कॉरिडोर जो है इनोग्रेट किया गया था बाय our prime minister जी के द्वारा अक्टूबर 2022 के दौरान। तो वो वाला जो कॉरिडोर है वहां पर आपको डिस्ट्रक्शन देखने को मिली है। अभी एक साल भी कंप्लीट नहीं हुआ है तो आप लगा सकते हैं कि किस प्रकार से वहां पर वर्क हुआ होगा, हम ये कह सकते हैं। खैर हमें इस, इसमें से कौन सा पॉइंट पढ़ना है कि ये पर्टिकुलर कॉरिडोर जो है उसकी लेंथ कुछ 900 मीटर के करीब है, 900 मीटर है उसकी लेंथ, और वन ऑफ द लॉन्गेस्ट सबसे लंबा कॉरिडोर है अपने आप में एक, जो कि ओल्ड रुद्रसागर लेक जो है वहां पर ये बना हुआ है, जिसमें आप ये लगा लीजिए 200 कुछ मूर्तियां हैं लॉर्ड शिवा की, शिवजी जी की 200 मूर्तियां जो है यहाँ पर बनी हुई हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि हमारा जो महाकालेश्वर टेम्पल है ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित है। वो भी किस नदी के किनारे? शिप्रा नदी के किनारे ये स्थित है, उज्जैन में, एमपी के उज्जैन में ये स्थित है।
ठीक है जी? देखो, अब आगे देखो, अगर हम बात करें इस टेंपल के बारे में, बोला जाता है कि ये टेंपल जो है ब्रह्मा के द्वारा बनाया गया। बट अगर हम इस टेंपल के कुछ स्कल्पचर्स को देखें, स्ट्रक्चर को देखें, तो हमें ये लगता है कि चालुक्य, जो साउथ इंडियन डायनेस्टी थी चालुक्य, मराठा और भूमिजा, इन तीनों स्टाइल में हमें ये टेंपल का जो स्ट्रक्चर डिजाइन है वो देखने को मिल जाता है। दूसरी चीज ये कि जो इसकी डायरेक्शन है वो है आपकी साउथ डायरेक्शन। अदरवाइज आपके पास 12 ज्योतिर्लिंग है, 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग है आपका महाकालेश्वर। I think हमने एक बार क्लास में बात भी करी थी ज्योतिर्लिंग को लेकर, राइट? तो आप वो वीडियो एक बार दोबारा से देख लेना। तो हमारे पास 12 ज्योतिर्लिंग है, 12 ज्योतिर्लिंग लिंग में से एक ज्योतिर्लिंग है महाकालेश्वर और बाकी सारे जो हैं उनकी डायरेक्शन कुछ और है, लेकिन इसकी डायरेक्शन क्या है? साउथ है। ठीक है, because वो डेथ की डायरेक्शन क्या होती है? साउथ होती है। चलिए next is about the exercise Al Mohd Al 2023। पूरा नाम है एक्सरसाइज अल मोहद अल हिंद 2023। ये जो एक्सरसाइज है ये that is a maritime exercise है। हाँ जी, ये एक्सरसाइज कौन सी है? ये मैरीटाइम एक्सरसाइज है जो कि हमारे सऊदी अरेबिया और भारत के बीच में होनी है। सऊदी अरेबिया और भारत के बीच में होगी ये एक्सरसाइज। ये जो बायलैटरल एक्सरसाइज का फर्स्ट डिसीजन कब लिया गया था? ये लिया गया था जब रियाद समिट हुई थी 2019 में। 2019 में एक समिट हुई थी जिसका नाम क्या है? रियाद समिट। रियाद समिट 2019 में इसका डिसीजन लिया गया था कि सऊदी अरेबिया और भारत मिलकर क्या करेंगे? बायलैटरल एक्सरसाइज। तो उसी के उद्देश्य को नजर में रखते हुए ये एक्सरसाइज होगी, राइट? कहाँ पर हुई? अल जुबैल। अल जुबैल जो सऊदी अरेबिया में बिल्कुल उसके पर्शियन गल्फ के साथ जो जगह मिलती है वहां पर ये एक्सरसाइज हुई है, जिसमें हमारे भारत से कौन-कौन गया हमें ये देखना है। भारत से हमारा INS Tarkash, Indian naval ship Tarkash, Subhadra और डोर्नियर मैरीटाइम, ये तीनों ने पार्टिसिपेट करा। इसके अलावा जो वहां की नेवी है उसके द्वारा H M S Badr and Abdul Aziz और M H six zero R Helo and U A V unmanned vehicle जो है, इन तीन चीजों ने पार्टिसिपेट करा। खैर आपके एग्जाम में इतने डीपली नेम्स नहीं पूछेंगे, लेकिन भारत से कौन किसने पार्टिसिपेट करा ये नेम्स जरूर पूछ सकते हैं, ठीक है जी। तो इसलिए आपको ये याद रखना है।
अगर हम सऊदी अरेबिया की लोकेशन की बात करें, अरेबियन पेनिनसुला, सभी ने वर्ल्ड मैप देखा होगा, नहीं देखा तो आप यहाँ से देखें कि यहाँ पर इधर को अगर हम जाएँगे तो यहाँ पर आपको अपना भारत दिखेगा, ठीक है। ये आपका सऊदी अरेबिया, यहाँ पर है आपका अल जुबैल, जहाँ पे आपकी एक्सरसाइज हुई है पर्शियन गल्फ में। और सऊदी अरेबिया का जो बॉर्डिंग वाटर बॉडीज है आप उसे एक बार देख लीजिए। रेड सी हो गया, अरेबियन सी हो गया, पर्शियन गल्फ हो गया, इधर से ईरान हो गया। ईरान खैर बॉर्डर टच नहीं करता है, ये क्यों इधर इराक आ जाता है, Kuwait, Qatar, UAE, Oman, Yemen, ये सारे क्या है इसके बॉर्डरिंग नेशन है। जब भी आपका कोई भी चीज न्यूज में होती है तो बॉर्डरिंग स्टेट उस पर्टिकुलर जगह के आपको पता होनी चाहिए। जैसे अभी रिसेंटली नाइजीरिया के प्रेसिडेंट बने हैं, है ना, तो नाइजीरिया प्लेस अब न्यूज में आ गई है, तो नाइजीरिया से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। Next thing is about the Allama Muhammad Iqbal. हाँ जी, सुना है आपने इनका नाम? अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी तो इनका नाम कभी सुना है आपने? यस, अलामा मोहम्मद इकबाल। इनको हम किस लिए जानते हैं? सारे जहां से अच्छा, बिल्कुल सही जवाब। जो सारे जहां से अच्छा सॉन्ग है उन्हें लिखा गया है इन पर्सन के द्वारा, अलामा मोहम्मद इकबाल। ये वो पर्सनैलिटी है 1922 के अराउंड इन्हें आ, सर टाइटल जो है, जो नाइटहुड अवार्ड दिया जाता है, नाइटहुड अवार्ड जो कि ब्रिटिशर्स के द्वारा पर्सन्स को दिया जाता था, जिसके आगे सर लग जाता था, नेम के आगे सर लग जाता था, जो हमारे रविंद्रनाथ टैगोर को भी मिला था, बट उन्होंने रिनाउंस कर दिया था जलियांवाला बाग कांड के बाद। तो इनको भी ऐसा ही अवार्ड मिला था अलाम अलामा मोहम्मद इकबाल को। ये जो पर्सनैलिटी है इनको इसलिए भी जाना जाता है because of the idea of Pakistan जो है इन्होंने ही आगे रखा था, इस नाम से भी जाना जाता है। वैसे हम सभी को पता है मोहम्मद अली जिन्ना और चौधरी रहमत अली, ये नाम हमें पता है, लेकिन इनको भी उन्हीं में से एक माना जाता है। अब न्यूज़ ये है कि जो हमारी दिल्ली यूनिवर्सिटी एकेडमिक यूनिवर्सिटी है उसने एक डिसीजन लिया है कि जो ये पाकिस्तानी नेशनल पोइट है मोहम्मद इकबाल, जिसको अलामा इकबाल भी कहते हैं, इसका जो चैप्टर है हमारी पॉलिटिकल साइंस की बुक में, उसमें से वो चैप्टर जो है निकाल दिया जाएगा। ये है पर्टिकुलर चीज जो आपकी न्यूज में है।
खैर, ये तो चलता ही रहेगा। एनसीईआरटी में से भी कुछ बुक्स मतलब कुछ बुक्स में से जो है चैप्टर्स जो हैं रिमूव करवा दिए गए हैं। खैर, बात यह है कि इन पर्सनैलिटी के बारे में हमें पता होना चाहिए। ठीक है, जन्म कहाँ हुआ? सियालकोट में हुआ। जब हम ऑफ कोर्स जब हमें इंडिपेंडेंस अभी मिलनी थी तो ये इंडिपेंडेंस से पहले जो है इनका जन्म हुआ, जब भारत डिवाइड नहीं था। साथ ही साथ इन्हें सर का टाइटल मिला हुआ है और इनके द्वारा लिखी गई दो बुक्स हैं। असर ए खुदी, असर ए खुदी इनकी पहली बुक है द सीक्रेट्स ऑफ सेल्फ, खुद के सीक्रेट्स 1915 में। उसके बाद रमुज ए बेखुदी, रामुज ए बेखुदी इनकी दूसरी बुक है द मिस्टीरियस ऑफ सेल्फलेसनेस 1918 में। तो इनकी ये दो बुक्स हैं, दो बुक्स के आपको नाम पता होने चाहिए बिकॉज आपके एग्जाम में अलग से सेक्शन होता है कि बुक्स एंड ऑथर्स, तो बुक्स एंड ऑथर्स जो है कहीं से भी आ सकते हैं, न्यूज में, न्यूज में नहीं है, पुराने नए कुछ भी आ सकता है। डन, चले आगे। चलो, अगर ये पूछा जाए कि नाइटहुड अवार्ड किसके द्वारा दिया गया था, किंग जॉर्ज फाइव को। आपके एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं कि इन इन में से किन लोगों को नाइटहुड अवार्ड मिला था या नहीं मिला था, तब आपको उनमें से एक नाम ये भी दिख सकता है। हाँ जी, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, अगली जो न्यूज है that is about the Gongadi shawls. Gongadi shawls जो तेलंगाना की शॉल्स हैं, तेलंगाना के जो लोग हैं वो इसे खुद जो है बनाते हैं। तो वहां की जो शॉल है उस शॉल के बारे में ये है कि ये जो शॉल है इसको हम शूज में, इसको हम शूज बनाने में यूज करेंगे। ये चीज बोली गई है by the National Institute of Hyderabad. Hyderabad का जो इंस्टीट्यूट है National Institute of Design Hyderabad में जो है उसने ये चीज बोली है कि इस जो गोंगडी शॉल जो है इसको हम यूज करेंगे for the shoe making, because ये जो क्वालिटी है बहुत अच्छी है, ये ऑल वेदर कंडीशंस में वेयर आप इसे कर सकते हैं। तो आप सभी बताएं शॉल किससे बनती है? वुलन से बनती है। वुलन कहाँ से आती है जल्दी बताएं, वुलन आपको कहाँ से मिलेगी, मतलब वूल कहाँ से मिलेगी आपको? हाँ जी, वूल कहाँ से मिलती है, कहाँ कहाँ से मिलती है, सोर्सेज ऑफ वूल क्या है, ऊन आपको कहाँ कहाँ से मिल सकती है? हाँ जी, शीप से, गोट से, ठीक है? पश्मीना, दैट्स पश्मीना शॉल जो कश्मीर में होती है, तो ये हम गोंगडी शॉल की बात कर रहे हैं। चलिए खैर, अब ये किसने लिया है? National institute of design Ahmedabad के द्वारा ये डिसीजन जो है लिया गया है। किस शॉल को लेकर? गोंगडी शॉल्स को लेकर, ताकि फार्मर्स जो है, पर्टिकुलरली फॉर द फार्मर्स. अब ये अगर हम शॉल की बात करें, ये शॉल आपके वहां के जो लोग हैं, वहां के जो लोग हैं इंडिजीनियस ट्राइबल लोग जैसे जो होते हैं Kuruma and Kuruba, Kuruma and Kuruba के द्वारा ये जो शॉल्स है, ये शॉल्स जो है इसको ब-, मतलब बनाया जाता है कुरुमा एंड कुरुबा के द्वारा, जो कहाँ की कम्युनिटी है? तेलंगाना की कम्युनिटी है। और गॉड कौन सी है? डेक्कनी शीप है, डेक्कनी शीप है जिससे ये वूल मिलती है, जिसको लोकली क्या बोलते हैं? नाला गोरोई, नाला गोरोई के नाम से जानते हैं इस शीप को, जहां से आपको ये वुलन, गोंगडी वुलन जो है प्राप्त होती है। डन। चलिए अब अगर हम बात करें national institute of design, national institute of design जो है by the name it is self clear कि ये नेशनल मतलब कि देश की कोई पर्टिकुलर चीज होगी तो मतलब ये एक एक्ट के ही अंडर जो है इसे इंपॉर्टेंस दी गई है और ये ministry of commerce and industry के अंडर आता है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन 1961 में ये बना था और ministry of commerce and industry के अंडर आता है और इसे दर्जा भी दिया गया है institution of national importance by the act of parliament. और वो एक्ट कौन सा है? National institute of design act 2014। 2014 में इसे दर्जा दे दिया गया था, that is the institution of the national importance. हाँ जी, चलो अब आगे की न्यूज की बात करते हैं, that is about the Indo Pacific economic framework. ये जो फ्रेमवर्क है ये न्यूज में इसलिए है because इसकी सेकंड, सेकंड मिनिस्ट्रियल मीटिंग जो है वो हुई है यूएसए में, यूएसए में हुई है। जो ये जो इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है ना, ये पर्टिकुलरली यूएसए ही इसे क्या करता है, लीड करता है। तो ये वहीं पर इसकी इस बार जो है मीटिंग हुई है, second Indo Pacific ministry meeting in the Detroit में हुई है। और अगर हम बात करें ये पर्टिकुलरली वर्क किस चीज को लेकर करते हैं, ये करते हैं हमारे ट्रेड को लेकर, राइट। ट्रेड में जितना भी इकोनॉमिकल डेवलपमेंट की बात होती है, इसमें बात होती है जितने भी आपके पैसिफिक रीजन है, पैसिफिक ओशन के साथ जो मिलते रीजन है, वो वाले रीजन इसमें पर्टिकुलरली आते हैं, जिसमें खैर आपका भारत भी इसमें जो है पार्टिसिपेट करता है। हालाँकि भारत जो है पैसिफिक को ओशन को जो है टच नहीं करता, बट उसमें पार्टिसिपेट करता है। नेशन कौन कौन से? South Korea, Japan, Vietnam, Philippines, Brunei, Indonesia, Australia, Fiji islands जो है, यूएसए तो इसे खुद लीड ही कर रहा है। ये सारे नेशंस जो हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, इसके मेंबर्स हैं। कुल इसके फोर्टीन, फोर्टीन मेंबर्स इसमें टोटल हैं। ये फ्रेमवर्क जो है चार पिलर्स के ऊपर वर्क करता है, और वो चार पिलर कौन-कौन से हैं? Trade, supply chain, clean economy and the fair economy. इन चारों के ऊपर इनका पूरा फोकस होता है। और इस बार जो वर्क किया गया था वो सप्लाई चेन के ऊपर जो है मीटिंग में वर्क किया गया था। चलिए आगे, that is about the thirtieth May, यानी कि कल, कल हमारे गोवा का स्टेटहुड डे था। गोवा का स्टेटहुड डे थर्टीएथ मई को मनाया जाता है। अब गोवा, गोवा इतनी इंपॉर्टेंट आपके लिए एक टेरिटरी है हमारे भारत की। क्यों? क्योंकि देखो आपने पढ़ा होगा कि जब हमारे भारत में यूरोपियन पावर्स आनी शुरू होती हैं तो उसमें से सबसे पहली पावर जो भारत में आती है वो कौन सी है? पुर्तगाल के लोग हैं। पुर्तगाल में से भी सबसे पहले जो पर्सन भारत में आता है वो कौन है? वास्को डी गामा है। ठीक है, वास्को डी गामा कब आता है? नियर अबाउट ट्वेंटी फर्स्ट मई 1498 के आसपास वास्को डी गामा भारत में आता है। तो अब भारत में ये आता है, कहाँ पर आता है? दैट्स ऑन द, uh, हमारे जो कोस्ट है, एक वेस्टर्न कोस्ट के ऊपर ये आता है हमारा। और गोवा जो है पहली टेरिटरी बनता है जो यूरोपियन पावर्स के अंडर आती है, जहाँ जब ये गोवा को जीत लिया जाता है। ठीक है, अब गोवा कहाँ पर स्थित है? गोवा हमारे वेस्ट कोस्ट पर स्थित है, पर्टिकुलरली जो हमारा कोंकण रीजन है, कोंकण रीजन है वहाँ पर गोवा स्थित है। इसकी राजधानी सभी को पता ही है क्या है। हाँ जी, गोवा की कैपिटल का नाम बताओ। यस, चलिए, तो गोवा कहाँ पर है? कोंकण कोस्ट पर स्थित है। और अगर हम बात करें सबसे पहली टेरिटरी भी कौन सी बनती है? गोवा। और सबसे लास्ट टेरिटरी भी जिसको यूरोपियन पार्ट छोड़कर जाती है पुर्तगाल के लोग 1961 के पास, वो भी कौन सी है? गोवा। इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, हमें याद रखना। गोवा को वो लोग छोड़ ही नहीं रहे थे, तो इसलिए हमारी जो गवर्नमेंट है उसने ऑपरेशन लॉन्च किया था, that is operation Vijay.
हाँ जी, ऑपरेशन विजय लॉन्च किया गया था गोवा और दमन दीव के आइलैंड को एक्वायर करने के लिए। उसके बाद हम एक गोवा लिबरेशन डे भी सेलिब्रेट करते हैं, वो सेलिब्रेट होता है नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर को हर साल। आफ्टर that thirtieth मई को दमन दीव जो है उसे यूटी बना दिया जाता है और गोवा हमारी फुल फ्लेज क्या बन जाती है, स्टेट बन जाती है। तो इसलिए थर्टीएथ मई को हम सेलिब्रेट करते हैं गोवा स्टेटहुड डे और 1987 को ये प्रॉपर चीज जो है हुई थी। अब अगर हम गोवा की कुछ ज्योग्राफिकल कंडीशंस की भी बात करते हैं, देखिए गोवा में सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, हाईएस्ट पॉइंट है गोवा का सोनसोगोर। सोनसोगोर गोवा का क्या है, एक हाईएस्ट पॉइंट है। दूसरी चीज अगर हम बात करें, गोवा में सेवन मेजर रिवर्स जो है बहती हैं, सेवन मेजर रिवर्स बहती हैं, जिनमें से जुआरी, मंडोवी, तेरेखोल, चपोरा, गालगी बैग, ये सारी क्या है उसकी मेन रिवर्स हैं गोवा की। ये आपको गोवा में रिवर्स जो बह रही हैं उसके नाम आपको याद रखने हैं। अब अगर हम बात करें गोवा में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर नेशनल पार्क्स कौन-कौन से हैं, तो कौन-कौन से हैं? Doctor Salim Ali bird sanctuary, Mahadev wildlife sanctuary, Netravali, Cotigao, Bhagwan Mahavir sanctuary and Mollem national park, ये सारे आपके गोवा में स्थित हैं। चलिए अब आज के लिए दैट्स ऑल फॉर टुडे। अब आगे बढ़ते हैं आज के हमारे क्वेश्चंस के ऊपर। हाँ जी, where is the Kheer Bhawani Mela celebrated? अभी सभी एक्टिव हो जाएँ तो सभी आप इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, सभी आंसर्स देंगे, ठीक है। चलो, खीर भवानी मेला कहाँ पर मनाया जाता है और बेसिकली कौन से लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं? वैसे तो कश्मीर वैली के तकरीबन सभी लोग इसे सेलिब्रेट करते हैं, अदरवाइज मुख्यतः कश्मीरी पंडित। कश्मीरी पंडित से मुझे एक और चीज याद आई जिसके बारे में हमने आज पढ़ा है, मौलाना इकबाल के बारे में। मौलाना इकबाल के जीवन से जुड़ी एक चीज है कि वो भी कश्मीरी पंडित ही थे। बाद में उन्होंने, उनकी फैमिली ने जो है अपना जो धर्म है उसको परिवर्तित कर लिया था, राइट। चलो, where is the Kheer Bhawani Mela celebrated? In Kashmir. चलिए अगला प्रश्न देखें, Which of the following is research station of India situated in Antarctica? Antarctica में हाँ जी, कौन सा एंटार्क्टिका में हमारा रिसर्च स्टेशन है? वैसे कितने हैं टोटल? दक्षिण गंगा सबसे पहला बना, फिर भारती एंड मैत्री। भारती एंड मैत्री आपका क्या है? ऑपरेशनल स्टेज पे है, तो मैत्री है आपका इसका राइट आंसर। चलिए, Bola Ahmed Tinubu appointed as president of which of the following country? हाँ जी, किस नेशन का भी रिसेंटली प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट किए गए हैं? आंसर is Nigeria. Nigeria के, that is our African country. चलिए, Sahel region of Sahara desert is associated with, yes, कल मैंने शायद इसके बारे में बात भी करी थी सहेल रीजन के ऊपर। सहेल रीजन जो है सहारा डेजर्ट के साथ किस प्रकार से एसोसिएट रखता है? हाँ जी, core area of Sahara desert, southern moving edge of Sahara desert, northern fringe of Sahara desert bordering Mediterranean Sea, another name of Sahara desert. Yes, सभी सहेल रीजन को सी मार्क कर रहे हैं। The correct answer is the B, southern most moving edge of Sahara desert. आप भूल गए हैं, कल मैंने आपको बताया था कि नाइजीरिया जो है, नाइजीरिया जो है वो सहेल रीजन में आता है। तो सहेल रीजन यहाँ पर है जो सहारा के नीचे है, नीचे है मतलब सहारा के बिल्कुल सदर्न मोस्ट पे है, और नाइजीरिया का बिल्कुल एक्सट्रीम नॉर्थ जो है इसको टच करता है। और साहेल क्या है, एक प्रकार से ट्रांजिशनल जोन है ना between savanna and the Sahara desert. चलिए, ये देखो, ये सहारा डेजर्ट, ये आपका सहेल रीजन। तो सहेल क्या है, सहारा का बिल्कुल सदर्न मोस्ट एक बिल्कुल लाइन है, ट्रांजिशनल जोन है, और नाइजीरिया का बिल्कुल एक्सट्रीम नॉर्थ जो है इसको टच करता है। चलिए आगे देखते हैं। India adopted the parliamentary form of government from which of the following country? हाँ जी, किस कंट्री से हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को लिया है? यस, यूएसए, यूके, यूएसए, यूके, दो ही आंसर आ रहे हैं। अच्छा, पहले तो मुझे ये बताओ पॉलिटी किस किसने नहीं भी पढ़ी या पढ़ी है मुझे नहीं पता। पहले मुझे ये बताओ यूएसए में खुद किस प्रकार की गवर्नमेंट चलती है, पहले तो मुझे ये बताओ। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को हम एक प्रकार से क्या कहते हैं? Prime ministerial form of government. और क्या यूएस में प्राइम मिनिस्टर है? पहले तो मुझे यही कंफर्म करो। जो जो लोग यूएस से बोल रहे हैं वो पहले तो यही देख लें कि क्या यूएसए में प्राइम मिनिस्टर होता है। तो फिर यूएसए में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, हमारे यहाँ पर कौन सी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है? Prime ministerial form of government है। सीधी सी बात है, हम लोगों ने ये चीज कहाँ से ली है? यूके से ली है, यूनाइटेड किंगडम ब्रिटेन से ली है। ऐसा क्यों? उसके पीछे एक लॉजिक लगाओ। इतने वर्ष वो हमारे यहाँ पर राज करके गए हैं, तो हम उस पर्टिकुलर मोड ऑफ गवर्नमेंट से क्या थे? वाकफ थे। तो इसीलिए हमने यूके को ही अपना जो मुख्यतः हमारे जो स्रोत हैं हमने यूके से ही लिए हैं, और पर्टिकुलरली हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ही ये लिए हैं। डन, अब तो नहीं आप इसे भूलेंगे। C is the right answer, UK, United Kingdom. चलें अगला प्रश्न देखो। Recently May 2023 PM inaugurates new Vande Bharat will follow route of. हाँ जी, जो हमारी न्यू वंदे भारत जो है उसका रूट आपको बताना है। यस, रूट कहाँ से कहाँ तक है जो वंदे भारत है, असम की वंदे भारत एक्सप्रेस जिसको ट्रेन 18 भी कहते हैं। हाँ जी, वंदे भारत एक्सप्रेस को ट्रेन 18 भी कहते हैं। इनमें से कौन सा रूट जो है वो फॉलो करेगी? इनमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ द अबव, क्योंकि वो कहाँ से कहाँ जाएगी? गुवाहाटी टू द न्यू। चलिए अगला क्वेश्चन देखो। M sand has what kind of particles? M sand, that is the, that is the manufactured sand, उसमें पार्टिकल्स किस प्रकार के होते हैं? Very good answer, Guwahati to the Jalpaiguri, लेकिन not West Bengal, Guwahati to West Bengal नहीं सीधा जाएगी, फिर आगे जाकर ये वेस्ट बंगाल से कनेक्शन देगी। चलिए खैर आगे बताएँ, एम सैंड के पार्टिकल्स किस प्रकार के होते हैं? फ्लैकी, राउंड, एंगुलर या फिर क्यूबिकल?
चलिए answer is the cubical, cubical particle होते हैं। किस सरकार ने बोला है एम सैंड को यूज करने के लिए गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में? किस स्टेट की सरकार ने ये चीज बोली है? हाँ जी, राजस्थान सरकार ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखो, who is the minister of Jal Shakti? Union minister of Jal Shakti कौन है? जल्दी जल्दी आप आंसर दें, दो क्वेश्चंस और हैं उसे कवर करना है हमने आज। यस, यूनियन मिनिस्टर कौन है ऑफ जल शक्ति? कौन है भी? C Gajendra Singh Shekhawat. Gajendra Singh Shekhawat is the union minister of Jal Shakti. अगली, अगला क्वेश्चन देखो, Atal Bhujal Yojana is the central sector scheme funded by. Yes, जो हमारी अटल भूजल योजना है 2019 से चलती आ रही है, इस योजना को फंड किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा किया जाएगा? IMF, United Nations, World Bank, Asian Development Bank. हाँ जी, यस, किसके द्वारा इसे किया जाएगा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा, 50-50 फंडिंग। चलिए अगला क्वेश्चन देखो, NASAMS missile system is the joint product of. हाँ जी, जो नासाम्स मिसाइल सिस्टम है ये किन दो नेशंस ने मिलकर जो है इसको बनाया है? किन दो नेशंस की टेक्नोलॉजी इसमें शामिल है? Yes, A B A B, इसके अलावा correct answer is the B. पहले मुझे ये बताएँ, जितने लोग देख रहे हैं उतने लोग रिप्लाई क्यों नहीं करते हैं? चलो, यूएसए और नॉर्वे के द्वारा ये बनाया गया है, तभी इसे नॉर्वेगियन मिसाइल सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है। That's all for today, आज के लिए इतना ही काफी है। तो पहले तो मुझे ये बताओ, अब कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है? यस, कोई डाउट है या कोई क्वेश्चन है तो मुझे बताओ, मिलते हैं वरना कल।
एम सैंड इसलिए यूज किया जाता है ताकि जो हमारी रिवर सैंड नहीं निकलती है उसमें जो है हमारा बहुत ज़्यादा कॉस्ट जो है लग जाता है, तो उसको कम करने के लिए एम सैंड को यूज करने का आदेश दिया है। ओके, चलो ठीक है, मिलते हैं कल अगली क्लास में। ठीक है जी, आगे मिलते हैं कल अगली क्लास में मिलते हैं। All the best for your exam, thank you and have a nice day.